नमस्कार दोस्तों, मैं हूं गौरव और आप देख रहे हैं Market Report. आइए बात करते हैं Gold MCX की। दोस्तों, अभी आपकी स्क्रीन के सामने Gold MCX का चार्ट है जिसमें मैंने पाँच मिनट के टाइम फ्रेम को सेट किया हुआ है और इसमें जिस तरीके की मूवमेंट लास्ट ट्रेडिंग सेशन में रही और जो अभी मार्केट ओपन हुआ है इसमें जिस तरीके की मूवमेंट चल रही है, इन्हें देखते हुए हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि क्या सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल हमें नज़र आ रहे हैं और उन्हें देखते हुए हमारा आगे का क्या व्यू बनता है। बाइंग करनी चाहिए, सेलिंग करनी चाहिए या थोड़ा सा वेट करना चाहिए किसी भी ट्रेड में एंटर करने से पहले। तो आइए शुरू करते हैं पाँच मिनट के टाइम फ्रेम से Gold MCX का चार्ट। दोस्तों, कल हमने देखा कि गैप डाउन ओपनिंग के साथ मार्केट ने अपनी शुरुआत करी थी और धीरे धीरे मार्केट ऊपर अपने आप को सस्टेन करने की कोशिश कर रहा था, पर वो सस्टेनेबिलिटी ज़्यादा देर रुक नहीं पाई और मार्केट वहाँ से गिरना शुरू हो गया। गिरने में इसने फिफ्टी थाउजेंड सेवेंटी के अराउंड का शायद कुछ ऐसा लो था और फिर वहाँ से थोड़ी रिकवरी भी दिखाई मार्केट ने, पचास हज़ार पाँच सौ को भी ब्रेक किया पर वहाँ भी सस्टेन नहीं कर पाया और नीचे फिर एक करेक्शन देते हुए साढ़े तीन सौ के प्राइस को भी ब्रेक करके मार्केट नीचे क्लोज हो गया। I think तीन सौ पच्चीस की इसकी क्लोजिंग थी और अभी मार्केट ओपन हुआ है fifty thousand one hundred seventy इसका करंट प्राइस है। कौन से लेवल्स हैं जो ध्यान रखने हैं, क्या ट्रेंड है, उन सब चीज़ों में अभी बात करेंगे। आइए चलते हैं हम पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे, वहाँ देखते हैं कि किस तरीके का व्यू हमें नज़र आ रहा है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर एक बाइंग ट्रेंड बना हुआ था, मार्केट ऊपर अपने आप को होल्ड करने की कोशिश कर रहा था, पर जैसी ही एक सेलिंग आई, एक शार्प डाउन साइड हमें देखने को मिली, वहाँ से मार्केट ने रिकवरी दिखाई। इस प्राइस को पर मार्केट ब्रेक नहीं कर पाया और यहाँ से लगातार फिर से इसने रेजिस्टेंस फेस किया। देखिए, ऐसे टाइम पर ये एक तरीके से लास्ट रेजिस्टेंस बन जाता है इसका कि जो ये पोर्शन था, इसमें जो सपोर्ट लेवल था, यहाँ पर ये इसने रेजिस्टेंस फेस किया। मतलब आ, हर बार नहीं, पर अगर इस तरीके का कुछ साइन आपको नज़र आ रहा हो तो वो रेजिस्टेंस का भी साइन होता है। फिर आपको ये देखना होता है कि मार्केट टर्न कर रहा है नहीं कर रहा। फिर मार्केट ने थोड़ा सा कंसोलिडेट करने के बाद, थोड़ा सा भी ये काफ़ी ज़्यादा था, पूरा दिन इसने लगाया, मार्केट थोड़ा सा कंसोलिडेट करके अपने करेक्टिव मोड में क्लोज हो गया। नेक्स्ट डे हमने डाउन साइड देखी तो यहाँ पर हमें ये कंफर्मेशन मिल जाती है कि मार्केट अब नीचे की साइड जाना शुरू हो गया है, जिसमें इसने ये वाला लो भी ब्रेक कर दिया। ठीक है, थोड़ी सी रिकवरी, फिर वापस मार्केट नीचे आने की कोशिश कर रहा है। करंट प्राइस है fifty thousand one seventy five. और थोड़ा सा आगे चलते हैं एक घंटे के टाइम फ्रेम पे, वहाँ समझते हैं कि क्या व्यू हमें नज़र आ रहा है आगे का। थोड़ा सा शायद नेट स्लो है, इस वजह से आ, नेट स्लो नहीं है एक्चुअली, ये करेक्शन दो बार आ गई है। <laughs> मार्केट यहाँ से अपसाइड दिखा रहा था और उसके बाद ये एक शार्प करेक्शन आई ढाई हज़ार पॉइंट की और वहाँ से मार्केट ने रिकवरी दिखाने की कोशिश करी, जिसमें इसने फिफ्टी वन थाउजेंड का एक लेवल ब्रेक किया। ये लेवल साइकोलॉजिकल लेवल था, मतलब देखिए ऐसे राउंड फिगर वाले जो लेवल्स होते हैं fifty thousand, fifty one thousand, fifty thousand five hundred, fifty two thousand, ये साइकोलॉजिकल लेवल तो होते ही होते हैं, पर इनका टेक्निकल लेवल होना ज़रूरी है या नहीं है वो एक अलग चीज़ है। तो ये साइकोलॉजिकल लेवल था, तो इसे मार्केट ने ब्रेक किया क्योंकि यहाँ पर बहुत सारे ऐसे प्लेयर्स होते हैं जो जानबूझ के ये कोशिश करते हैं कि फिफ्टी वन थाउजेंड का लेवल ब्रेक हो जाए किस तरीके से, तो ब्रेक होता है। और जो नॉर्मल ट्रेडर्स होते हैं उसमें से कई ट्रेडर्स ऐसे होते हैं जो बिल्कुल एग्जैक्ट फिफ्टी वन थाउजेंड के ऊपर अपना स्टॉप लॉस लगा के रखेंगे या फिर वहाँ पर फर्दर बाइंग करने की कोशिश करेंगे। तो ये इस साइकोलॉजी में एक लड़ाई चलती रहती है। फिर यहाँ से मार्केट नीचे आया, ऊपर फिर सस्टेन करने की कोशिश करी, फिर मार्केट नीचे, और अभी करंटली अपने इस सपोर्ट एरिए पे ही ये ट्रेड कर रहा है। करंट प्राइस है fifty thousand one sixty eight. और थोड़ा सा आगे चलते हैं, चार घंटे के टाइम फ्रेम पे देखते हैं क्या व्यू हमें नज़र आ रहा है। यहाँ पर अगर हम देखें तो मार्केट में एक कंसोलिडेशन फेज चल रहा था जो काफ़ी टाइम तक सस्टेन करता रहा। बाइंग आई fifty two thousand five hundred twenty का एक हाई इसने लगाया और वहाँ से एक शार्प सेलिंग, जिसमें इसने इस पूरे के पूरे कंसोलिडेशन पार्ट को भी ब्रेक कर दिया और नीचे के प्राइस से फिर थोड़ी सी रिकवरी आई, बाउंस बैक करके दिखाया और यहाँ से फिर हमें सेलिंग होती हुई नज़र आ रही है। देखिए दोस्तों, चार घंटे का टाइम फ्रेम जो होता है वो आपको एक तरीके से ट्रेंड इंडिकेट करता है, जिसमें आप इसमें बिल्कुल एग्जैक्टली इंट्राडे नहीं, पर इंट्राडे में भी इसका इम्पैक्ट रहता है, पर आप over a period of time उसका क्या एक डाउन साइड ट्रेंड है या अपसाइड ट्रेंड है या कंसोलिडेशन में चल रहा है, इन सब चीज़ों को आप थोड़ी एक क्लैरिटी ले सकते हैं चार घंटे के टाइम फ्रेम पे, चार घंटे और डेली चार्ट्स। देखिए बहुत सारे ऐसे यूट्यूब पे क्वेश्चन होते हैं कि कौन से टाइम फ्रेम को हम यूज़ करें। देखिए टाइम फ्रेम सारे आपको देखने चाहिए, पाँच मिनट से लेके पंद्रह मिनट, एक घंटा, दो घंटा, चार घंटा, आठ घंटे, डेली, वीकली, मंथली, ये सारे टाइम फ्रेम आपको देखने चाहिए। इन सब का एक कंक्लूजन निकाल के आपको ये पता चलता है कि आपको क्या ट्रेड लेना है। ठीक है, और थोड़ा सा आगे चलते हैं, डेली चार्ट्स पे एक नज़र डालते हैं। यहाँ अगर हम देखें मार्केट में पेंडेमिक के बाद एक बाइंग आनी शुरू हुई थी, जिसमें इसने फिफ्टी सिक्स थाउजेंड के लेवल को टच किया, वहाँ से एक कंसोलिडेशन टू डाउन साइड हम एक ट्रेंड देख रहे हैं, एक सेलिंग प्रेशर। देखिए सेलिंग प्रेशर अभी तक स्टार्ट नहीं हुआ है, कुछ बहुत सारे आ, आ, मतलब बाइंग बताता है, कोई कंसोलिडेशन बताता है। मेरा ये व्यू है अभी सेलिंग स्टार्ट नहीं हुई है। ये सारा का सारा जो आप यहाँ तक जितना पार्ट देख रहे हैं, देखिए एक बाउंस आया कि स्पाइक आया बहुत ज़बरदस्त, उसके बाद मार्केट अभी कंसोलिडेट हो रहा है ये पूरे पार्ट में। इसके नीचे देखिए वो थोड़ा सा टाइम लगेगा यहाँ से अगर ये इस कुछ रेंज में अगर ये अपने आप को कुछ क्लोजिंग दिखा देता है, कुछ दिन अपने आप को इस प्राइस में होल्ड कर लेता है, तो आगे हम फर्दर डाउन साइड देख सकते हैं जो काफ़ी नीचे के लेवल्स हमें चार्ट में दिखा सकते हैं। वो टाइम कब आएगा कब नहीं आएगा वो एक चीज़ देखने की होगी, पर फ़िलहाल अभी तक डाउन साइड मेरा ही मानना है कि अभी शुरू भी नहीं हुई है। वो जब शुरू होगी तो जैसे जितने ट्रेडर्स इस इस अप ट्रेंड में ट्रैप हुए थे उससे ज़्यादा अब इस डाउन ट्रेंड में ट्रैप होंगे। मैं आपको इसीलिए मना करता हूँ कि बाइंग बिल्कुल ना करके चलें। थोड़े से चांसेस बीच बीच में अगर कभी आपको ऐसा लगता है कि मार्केट ऊपर जा जा रहा है या जा सकता है तो आप वहाँ पर सिर्फ एक ही कोशिश करें कि आप अपनी कोई पोजीशन ना लें, जब तक वो ऊपर जा रहा है जाने दीजिए उसे, क्योंकि ऊपर जाने में आपको बहुत ज़्यादा एक स्पेस नहीं मिल पाएगा प्रॉफिट बुक करने के लिए। डाउन साइड में जब वो स्टार्ट होगी तो आपको स्पेस भी मिलेगा, बहुत अच्छा प्रॉफिट भी मिलेगा और आपके रिटर्न, आपके जो इन्वेस्टमेंट है उस पर एक अच्छा खासा रिटर्न मिलेगा। <clears throat> फ़िलहाल जो प्राइस है fifty thousand one sixty two, ठीक है। वापस चलते हैं हम पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे, या हम लेवल्स समझने की कोशिश करते हैं कौन से ऐसे लेवल्स हैं जो हमारे लिए अब इम्पोर्टेंट हो सकते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहली चीज़ कि इसमें मैं आपको एक उस प्राइस को बताना चाहता हूँ जो हमारे लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है आज की डेट में। थोड़ा सा ऊपर है पर ये पोजिशनल ट्रेडर्स जो हैं उनके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। वो प्राइस है यहाँ पर फाइव ज़ीरो ट्रिपल सेवन, ठीक है। इस प्राइस को ब्रेक करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल है मार्केट के लिए, काफ़ी ज़्यादा ऊपर है। देखिए 600 पॉइंट की एक अपसाइड मैं समझ सकता हूँ इसे, पर आप इसे इस तरीके से समझिए कि ये 600 पॉइंट आपके लिए कितने बड़े हो सकते हैं। मार्केट बिल्कुल अपने सपोर्ट के आसपास है। अभी एक चीज़ और मैं आपको बताने वाला हूँ, कई सारे साइन अप मार्केट इस तरीके से दे रहा है कि गोल्ड में स्ट्रेंथ जो है वो भी ख़त्म हो चुकी है और मार्केट नीचे में अपने बिल्कुल एग्जैक्ट सपोर्ट लेवल के आसपास कहीं ट्रेड कर रहा है। इसके नीचे अगर इसकी एक दो दिन क्लोजिंग हो गई, बहुत ही शार्प करेक्शन आप फिर से इसमें देख सकते हैं। हो सकता है आज से स्टार्ट हो जाए और हो सकता है थोड़ा सा टाइम ले ले। तो ये एक प्राइस है 600 पॉइंट का। मैं ये कहूँगा कि आप स्टॉप लॉस लेके अगर पोजिशनल ट्रेडर हैं तो आप इसमें बने रह सकते हैं। दूसरी चीज़ कि आज इंट्राडे के लिए सेलिंग का क्या लेवल हो सकता है। देखिए मेरे हिसाब से सेलिंग का लेवल हो सकता है ढाई सौ रुपये के आसपास, पचास दो सौ पचास के आसपास कहीं भी आप सेल कीजिए, वो एक आपके लिए अच्छा प्राइस हो सकता है, जिसमें थोड़े से सेलिंग के इंडिकेशन और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग तब हो जाएंगे जब ये अभी का लो ब्रेक कर देगा। मेरे ख्याल से 149 का इसका ब्रेक लो बना हुआ है, तो वहाँ पर सेलिंग के जो साइन हैं वो और थोड़े और स्ट्रांग हो जाएँगे और आपका जो सेलिंग प्राइस है वो 250 के अराउंड अगर हो तो वो ज़्यादा अच्छा है, ठीक है। नीचे में आ, अभी एक सेकेंड देखिए, यहाँ मैं आपको बताना चाहता हूँ, इस प्राइस को इसने ब्रेक किया, इसके भी ब्रेक होने के चांस हैं। एक इस तरीके की ट्रेंड लाइन बनेगी, यहाँ तक के प्राइस टच होने के टच होने की उम्मीद है। वो ट्रेंड लाइन आप खुद ड्रॉ कीजिएगा, क्योंकि ट्रेंड लाइन जो है वो एक्सटेंड अपने आप को करती रहती है, जैसे जैसे टाइम ज़्यादा होता रहेगा तो उस टाइम मतलब उस ट्रेंड लाइन का जो प्राइस होगा वहाँ तक इसके आने के चांसेस रहेंगे। उसके आसपास कुछ सपोर्ट इसे मिल सकता है, ऐसा नहीं है, ज़रूरी नहीं है कि सपोर्ट मिल जाए, चांसेस हैं कि वहाँ पर सपोर्ट मिल सकता है। तो अगर उसे भी ब्रेक करके मार्केट अपने आप को नीचे में होल्ड करेगा तो और स्पीड से करेक्शन आ सकती है। उसका एक और रीज़न है, वो मैं अभी आपको दिखाता हूँ। देखिए वो चीज़ और डेली चार्ट्स पे मुझे जाना पड़ेगा। यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ, देखिए ये बहुत बड़े टाइम फ्रेम पे है। वैसे इस लाइन को अगर आप इस लाइन से टच करके इस तरीके से करेंगे तो ये एक प्राइस है जिसके नीचे अगर मार्केट अपने आप को सस्टेन करने लग गया तो एक अच्छी खासी करेक्शन हम आने वाले टाइम में देख सकते हैं। जिसमें एक और रीज़न है कि ये एक मेजर सपोर्ट एरिया है, ये आप ये समझ सकते हैं 49,500 के अराउंड का कुछ लेवल अगर आज आ जाता है तो आने वाले 3-4 दिनों में ही काफ़ी स्पीड से मार्केट करेक्ट कर सकता है अपने आप को, ठीक है। तो ये कुछ ज़रूरी चीज़ थी जो मैं आपको बताना चाहता था। अब हम चलते हैं वापस 15 मिनट पे। यहाँ पर मैं लेवल्स आपको दोबारा से डिस्कस कर दूँ। देखिए सबसे पहली चीज़, मार्केट में 50,150 के नीचे अगर अपने आप को थोड़ा सा ही होल्ड कर लेता है, करेक्शन और ज़्यादा स्पीड से आ सकती है। दूसरी चीज़, जो सेलिंग का आपका जो एक अच्छा प्राइस है वो 50,250 से 300 के बीच में अगर रहता है तो काफ़ी एक अच्छा प्राइस आपका होगा। आ, उसके ऊपर में 50,777 ये वो प्राइस है जिसे अगर मार्केट ब्रेक करता है और उसके ऊपर सस्टेन करता है तो इसमें थोड़ी सी स्ट्रेंथ नज़र आ सकती है। अदरवाइज़ स्ट्रेंथ कहीं से कहीं तक नज़र नहीं आ रही है गोल्ड में। नीचे के चांसेस हैं, डाउन साइड व्यू है और वो कितना कंटिन्यू रहता है वो कहना भी थोड़ा सा मुश्किल है कि फिफ्टी नाइन वो sorry forty nine thousand five hundred के अराउंड इसे एक सपोर्ट मिलने की उम्मीद है। वहाँ फिर से सपोर्ट मिलता है या देखिए सपोर्ट भी वो इस तरीके से मिलेगा जो मुझे लग रहा है कि वहाँ पर मार्केट थोड़ा सा रुक सकता है और फिर अपनी जो डाउन साइड है उस ट्रेंड को वो और ज़्यादा आगे एक्सटेंड करेगा। ठीक है दोस्तों, तो ये था मेरा Gold MCX पे अभी का वीडियो। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, बने रहें मेरे साथ, देखते रहिए Market Report. धन्यवाद।